अपडेटेड रहना एक बहुत अच्छी बात होती है, हमें पता होना चाहिए हमारे आसपास क्या हो रहा है, न्यूज़ देखना अच्छी बात होती है, लेकिन अब ये भी बहुत गलत बात होती चली जा रही है। आज मैं बात करने वाला हूं डूम्सडे स्क्रोलिंग या डूम्सडे सर्फिंग के बारे में। ये क्या होता है और ये कैसे अब लोगों को अपने चंगुल में ले रहा है, डिजिटली दुनिया को कैसे बर्बाद कर रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। देखो भाई, जब हमारे ब्रेन को कोई अच्छी चीज़ मिलती है, जब हम इंटरनेट पे कोई अच्छी चीज़ देखते हैं, अच्छा कोट पढ़ते हैं, अच्छी मूवी देखते हैं, तो हमारे बॉडी में डोपामिन रिलीज होता है, हमारे दिमाग में डोपामिन रिलीज होता है। ये एक फील गुड हार्मोन होता है जिससे हमें अच्छा महसूस होता है और कई बार हमें इस चीज़ की आदत पड़ जाती है। जब आप किसी एक यूट्यूब चैनल को बार-बार देखने लगे, बार-बार जाएं, सर्च करें, देखें और आपको अच्छा लगे, that means आपके दिमाग में डोपामिन रिलीज हो रहा है, आपकी बॉडी में डोपामिन का you know प्रवाह हो रहा है जिससे आपको अच्छा लग रहा है। और जो डोपामिन का रिलीज होता है ये एडिक्टिव होता है, इसकी आदत लग जाती है। या अगर किसी चीज़ की आदत लग रही है that means उससे आपको डोपामिन मिल रहा है। यही चीज़ जब आप कोई दुख भरी चीज़ सुनते हैं, कोई बुरी खबर, कोई चौंका देने वाली खबर सुनते हैं, तो बॉडी में कुछ इसी प्रकार की प्रतिक्रियाएं होती हैं और उस चीज़ की भी आदत लग सकती है। एक रिसर्च में सामने आया है और यही चीज़ न्यूज़ देखकर भी होती है। अब आपको पता है कि हमारे देश में हालात ठीक नहीं हैं, हर दिन हमें ऐसी न्यूज़ देखने को मिलती है जो हताश कर देती हैं, दुख दे, वो दुख देती हैं। इतने लोगों की डेथ हो गई, ये हो गया, ऑक्सीजन नहीं है, सिलेंडर नहीं है, वैक्सीनेशन के लिए स्लॉट नहीं मिल रहे, वेंटिलेटर बेड नहीं मिल रहे, तो बहुत हाहाकार मचा हुआ है भारत में। तो लोगों की आदत बन गई है अब जल्दी जल्दी न्यूज़ को सर्व करना। सब लोगों के हाथ में न्यूज़ एक्सेसिबल है, बहुत ईजीली कोई भी फ़ोन से आप न्यूज़ देख सकते हैं। न्यूज़ देखते रहना, लोग अपनी नींद छोड़कर, पढ़ाई छोड़कर, काम छोड़कर सारा दिन न्यूज़ देखते रहते हैं, न्यूज़ पढ़ते रहते हैं, जिससे उनके दिमाग पर गलत असर पड़ता है। किसी भी ऐसे पेंडेमिक में किसी बुरी खबर या दुनिया खत्म होने वाली है या ये बहुत जो भी बुरी चीज़ होने वाली है, जैसे कि नाम सजेस्ट करता है डूम्सडे, मतलब कुछ गलत, उसको सर्च करते रहना, सर्फ करते रहना, डूम्सडे सर्फिंग या डूम्सडे स्क्रोलिंग भी होता है। ये चीज़ अपने आप बढ़ जाती है क्योंकि हमारे अब सोशल मीडिया के एल्गोरिदम कुछ इसी प्रकार से काम करते हैं। बोलेंगे इस प्रकार से कैसे काम करते हैं, मैं बताता हूँ आपको। जो चीज़ आप Facebook पर देखोगे ना, जो भी आप देखोगे ज़्यादा, जहाँ पर ज़्यादा रुकोगे, चाहे यूट्यूब पर भी जिस तरह की वीडियो आप ज़्यादा देखोगे, आपको सजेशन में वैसी ही वीडियो आनी शुरू हो जाएंगी और ये चक्र फिर कभी ख़त्म नहीं होगा। That means अगर आप कोई बुरी न्यूज़ या कोरोना से रिलेटेड कोई गलत चीज़ या कुछ दुखदाई चीज़ देख रहे हैं, तो सोशल मीडिया के एल्गोरिदम को ये लगेगा कि आपको इस प्रकार की चीज़ें पसंद हैं, तो आपको फिर बार बार वही दिखाएगा वो और आपको आदी बना देगा। सोशल मीडिया ऐसे ही एडिक्शन क्रिएट करता है। सोशल मीडिया के एडिक्शन के बारे में हम फिर कभी बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं डूम्सडे स्क्रोलिंग की। तो ये ऐसे बहुत बुरे तरीके से अफेक्ट करता है।
अब ये पाया गया है कि जो लोग ऐसी न्यूज़ को ज़्यादा देखते हैं, ज़्यादा सर्व करते हैं, वो ज़्यादा डिप्रेस्ड रहते हैं, ज़्यादा परेशान रहते हैं, उनको उनकी नींद पूरी नहीं होती और इस वजह से जो उनकी इम्यूनिटी होती है, जो रोगों से लड़ने की जो शक्ति होती है, वो कम हो जाती है। तो अब आपको पता है कि इम्यूनिटी अगर कम हो जाए तो क्या होता है, राइट? तो ये बहुत खतरनाक चीज़ है। इससे बचा कैसे जाए? न्यूज़ लिमिटेड देखें अपने फ़ोन में। ये तो एक मेरे को इन एप्लीकेशन से बहुत ज़्यादा शिकायत है, न्यूज़ वाली एप्लीकेशन से। ये इत, हर बुरी न्यूज़ का नोटिफिकेशन दिखाते हैं ये एंड्रॉयड में, हर बुरी चीज़ का, इतने लोग मर गए, ये हो गया, नोटिफिकेशन आया जा रहा है। अब फ़ोन ऐसी चीज़ है कि इंसान बार बार देखेगा उसे, बार बार वो गलत न्यूज़ मिलती चली जा रही है, लोग बार बार उस पर क्लिक करते चले जा रहे हैं और बहुत बुरी जगह पर फंसते चले जा रहे हैं। अपडेटेड होना अच्छी बात है, लेकिन इतनी ज़्यादा गलत न्यूज़ पढ़ना आपके दिमाग को असर कर सकती है और आपके वेलबींग और आपकी इम्यूनिटी को भी डाउन कर सकती है, जिससे आपको आगे चलकर परेशानी हो सकती है। तो ऐसी एप्लीकेशन को हटा दो, जी हाँ, अनइंस्टॉल कर दो, या तो उनके नोटिफिकेशंस को ऑफ कर दो ताकि वो आपको पूरे दिन ऐसे खबरों के नोटिफिकेशन ना दिखा पाए। ये चीज़ जियो टीवी भी कर रहा है। जियो टीवी में देखोगे आप वो न्यूज़ के आते रहते हैं कि ये हो गया, हो गया, बुरी न्यूज़ भी आती रहती हैं। अलग अलग न्यूज़ चैनल्स के जो डेडिकेटेड एप्लीकेशंस हैं उन सब में यही दिखाया जाता है। लोकल न्यूज़ दिखाने वाली एप्लीकेशंस हैं कई, उसमें भी यही दिखाया जा रहा है नोटिफिकेशन में। तो दुनिया बहुत खतरे में है, लोग बहुत खतरे में, और कौन बताएगा इसे? इसे टेक्नोलॉजी वाले टेक यूट्यूबर्स नहीं बताएंगे तो कौन बताएगा, राइट? इस चीज़ का ध्यान दें, अपने घर में देखें किस किस के फ़ोन में ये एप्लीकेशन डली हुई है और कौन इंसान कितनी बार न्यूज़ और कितनी गलत न्यूज़ देख रहा है, उनकी न्यूज़ फीड में किस तरह के पोस्ट आते हैं, क्या आता है क्या नहीं आता, राइट? तो मैंने आपको बता दिया कि डूम्सडे स्क्रोलिंग और डूम्सडे सर्फिंग क्या होती है, इससे कैसे बच सकते हैं, इसको कैसे कम कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मुझे कमेंट में बताएं कि क्या दिन में आप कितनी बार, मतलब आप दिन में कितनी बार न्यूज़ अपडेट पढ़ते हैं और कितनी बार न्यूज़ देखते हैं। उससे मुझे पता चल जाएगा कि क्या चल रहा है लोगों के बीच में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे, जो कि पूरी दुनिया में एक लीगल प्रोफेशन होता है। बहुत अच्छी चीज़ है, आप सीख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.
Wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.